Hello friend, mazhar boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम आप लोग के लिए बहुत ही प्यारा कुर्ती का डिजाइन लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, हमने पेपर पेस्टिंग को ले लिया है। सबसे पहले हम ये बता दें फ्रेंड कि पेपर पेस्टिंग की लंबाई क्या होनी चाहिए और पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई क्या होनी चाहिए। ये डबल है फ्रेंड, आप देख सकते हो। तो हमने जो पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई लिया है वो बारह इंची लिया है, छः इंची का डबल। और हमने जो पेपर पेस्टिंग की लंबाई लिया है फ्रेंड वो आठ इंची लिया है। तो इस तरह से आप पेपर पेस्टिंग को ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, सबसे पहले ब्रॉडनेस का निशान लगाएंगे। तो हमारा जो यहाँ पे ब्रॉडनेस है फ्रेंड वो पाँच इंची है। तो हम पाँच इंची पे इस तरह से निशान लगा लेंगे। इस तरह से निशान लगाने के बाद अब हम निक का डीप रखेंगे। तो हमारा जो यहाँ पे निक का डीप है फ्रेंड वो सात इंची है। तो सात इंच पे इस तरह से हम निशान लगाएंगे। अब हमने ऊपर में जितना ब्रॉडनेस का निशान लगाया था तो हम नीचे में भी उतना ही ब्रॉडनेस का निशान लगा लेंगे। अब हम एक दूसरे निशान को स्केल के सहारे मिला देंगे। अब हम राउंड शेप देंगे। अब हम निशान पे कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद फ्रेंड इसको हम फेंकेंगे नहीं, ये हमारा अभी काम का है, अभी हम इसको किनारे रख देते हैं। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि बाहर में एक इंची का दबाव लेकर हम पूरे में कटिंग कर लेंगे। अब हम निक को रख देंगे और हमारा बीच से जो निकला था अब हम इसको लेंगे। इसको लेने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इस तरह से इंच टेप को रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद एक एक इंच पे निशान आप पूरे में लगा लेंगे। हम एक दूसरे निशान को मिला लेंगे। हम निशान पे कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद इसको अब हम रख देंगे, ये भी अभी हमारा काम का है। फिर हम इसको लेंगे। इसको लेने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, जो हमारा बीच से निकला था इसको हमने हम ले लेंगे। इसको लेने के बाद अब मुझे क्या करनी है कि फिर यहाँ पे इंच टेप को इस तरह से रखेंगे और एक एक इंच पे निशान आप पूरे में लगा लेंगे। एक दूसरे निशान को मिला लेंगे और फिर हम कटिंग कर लेंगे। हम छोटे वाले निक को और हमने जो सबसे पहले बड़े वाले निक काटा था, दोनों निक को हम कुर्ती का कपड़ा में चिपका लेंगे। अब हम क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए पूरे निक में कटिंग कर लेंगे।
तो हमने बड़े वाले निक को चिपका लिया है और छोटे वाले निक को भी चिपका लिया है। तो अब हम चलते हैं मशीन पे और हम बताते हैं कुर्ती में निक को कैसे बनाते हैं। फ्रेंड, हम मशीन पे आ चुके हैं और हमने सबसे पहले बड़े वाले निक को ले लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस तरह से फोल्ड करने के बाद एक सिलाई लगाते हुए पूरे निक में चले आना है। निक को इस तरह से बराबर करेंगे और इस तरह से बराबर करने के बाद सबसे पहले एक सेंटर कट लगाएंगे। अब हम कुर्ती का फ्रंट लेंगे। तो हमने कुर्ती का फ्रंट ले लिया है। सबसे पहले बीच में एक सेंटर कट लगाएंगे। अब हम ओपन करेंगे इस तरह से। ओपन करने के बाद फ्रेंड आप देख सकते हो कि हमने आयरन से अच्छे तरीके से सेंटर क्रीज बना लिया है। तो इसी तरह से आप भी आयरन से सेंटर क्रीज बना लेंगे। अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि अब हम निक को लेंगे। निक को लेने के बाद अब मुझे क्या करनी है कि कुर्ती का सेंटर और निक का सेंटर, दोनों सेंटर को हम इस तरह से रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद सबसे पहले एक सेंटर सिलाई लगाएंगे ताकि हमारा निक इधर उधर ना जा सके। अब हम पेपर पेस्टिंग में बिल्कुल सटाकर पूरे निक में सिलाई लगा लेंगे। हम क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए पूरे निक में कटिंग कर लेंगे। जहाँ जहाँ राउंड है हम पूरे में कट लगाएंगे। के बाद अब हम निक को इस तरह से पलटेंगे और निक को पलटने के बाद ऊपर से आप लप पे सिलाई लगाते हुए निक को बैठा लेंगे। हम कुर्ती का फ्रंट को रख देंगे और सबसे पहले अंदर वाले निक को हम बनाएंगे। हमने अंदर वाले निक ले लिया है, छोटे वाले। छोटे वाले को निक को बनाने के लिए एक हम फैब्रिक लेंगे। तो हमने कुर्ती का ही फैब्रिक लिया है। फैब्रिक पे इस तरह से निक को हम रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि पेपर पेस्टिंग में बिल्कुल सटाकर पूरे निक में हम सिलाई को लगा लेंगे। हम क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए पूरे में कटिंग कर लेंगे। अब हम निक को इस तरह से पलटेंगे और इस तरह से पलटने के बाद मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि लब पे सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम निक को बैठा लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा फैब्रिक को बिल्कुल हम बराबर कटिंग कर लेंगे।
अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि जिस तरफ मेरा पेस्टिंग चिपका हुआ है इस साइड में मुझे इस तरह से फोल्ड करनी है और इस तरह से फोल्ड करने के बाद आयरन से अच्छे तरीके से हम पूरे निक में मोड़ लेंगे। हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आयरन से अच्छे तरीके से मोड़ लिया है, आप देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि हमारा जो बीच से निकला था पैच, उस पैच को अब हम लेंगे। तो हमने बीच का पैच ले लिया है फ्रेंड। इस पैच को लेने के बाद अब मुझे क्या करनी है कि अब हम एक कूट का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने कूट को ले लिया है। कूट लेने के बाद इस तरह से पैच को आप कूट पे रखेंगे, बिल्कुल एकदम फिनिशिंग के साथ रखेंगे। और इस तरह से रखने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि बिल्कुल एकदम सटाकर हम निशान को उठाएंगे। बिल्कुल इस तरह से आप निशान उठा लेंगे पूरे में। तो हमने अंदर में पूरे में निशान लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि बाहर में भी बिल्कुल सटाकर हम पूरे में निशान लगा लेंगे। हमने बाहर में भी निशान उठा लिया है। अब हम इसको हटा देंगे। अब ये हमारा कोई काम का नहीं है फ्रेंड, इसको हम हटा देंगे। हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ निशान उठा लिया है। निशान उठाने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि अब हम पट्टी बनाएंगे सलवार का कपड़ा का। तो हमने पट्टी पहले ही बना लिया है फ्रेंड। यदि आपको अगर पट्टी बनाना नहीं आता है फ्रेंड तो वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां से पट्टी बनाना सीख लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, पट्टी को इस तरह से रखेंगे और रखने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इतना एक्स्ट्रा लेकर हम पट्टी की कटिंग कर लेंगे। तो हम सारे पट्टी को इतना ही बड़ा कटिंग कर लेंगे। तो हमने सारे पट्टी की कटिंग कर लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि पट्टी को रख देंगे। इस तरह से एक पट्टी लेंगे और पट्टी लेने के बाद इस तरह से आप बिल्कुल रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद जब आप दूसरी पट्टी लेंगे तो बिल्कुल आप इस तरह से सटा कर रखेंगे। तो इसी तरह से देते हुए पूरे निक में हम पट्टी को चले आएंगे। तो हमने क्वार्टर इंच का मार्जिन लेते हुए दोनों साइड में कटिंग कर लिया है। अब हम कुर्ती का फ्रंट लेंगे। ये निशान दिख रहा है, बिल्कुल इसी निशान पे इस तरह से हम रखेंगे। और इस तरह से रखने के बाद मुझे क्या करनी है फ्रेंड, लब पे सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पैच को हम निक में बैठा लेंगे।
हमने पैच को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगा लिया है। अब मुझे अंदर वाले पैच को लगाना है। तो हमने अंदर वाले पैच को भी बना लिया था। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि जिस तरह से हमने एक पल्ले को फोल्ड किया था, इसी तरह से दूसरे पल्ले को भी इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करके आयरन से अच्छे तरीके से बैठा लेंगे। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि अब हम पैच को लगाएंगे। तो इस तरह से आप पैच को डालेंगे इसके अंदर और इसको इस तरह से आप रखेंगे। और इस तरह से रखने के बाद मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि लब पे सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पैच को हम जड़ लेंगे। अब हम कूट को निकाल लेंगे। हमने कूट को निकाल लिया है। अब हम सुई धागा ले लेंगे। सुई धागा लेने के बाद मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि इस तरह से यहाँ पे सुई को डालेंगे बिल्कुल इस तरह से और हल्का हल्का इस तरह से आप करेंगे, बिल्कुल इस तरह से कर लेंगे। और इस तरह से करने के बाद इस तरह से आप टान लेंगे धागा को, इस तरह से आप टान लेंगे और फिर यहाँ पे आप डबल कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से डबल करने के बाद क्या करनी है फ्रेंड कि अब हम एक मोती को डालेंगे इस तरह से। एक मोती आप डाल लेंगे इस तरह से। एक मोती डालने के बाद अब मुझे क्या करनी है कि फिर हम इसको इस तरह से करेंगे, फिर हम इस तरह से टान लेंगे। इस तरह से आप करेंगे दूसरे पट्टी में, फिर आप इस तरह से खींच। कूट कबाड़ने के बाद पट्टी के बीच में एक एक मोती को टाक दिया है, जिससे गले की खूबसूरती बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है, आप देख सकते हो। और यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना फ्रेंड।